समझ गया, अब समझ गया मैं ऐसे।
ये जैसे मैं, हाँ
ले भाई रे आजा, अब कटता है तो मैं पूरा खेत काट दूंगा थोड़ी देर में। नमस्कार दोस्तों, मैं विकास चौधरी आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल favorite farming में, और लेके आए हैं किसान भाइयों के लिए कमाल का कृषि यंत्र। किसान भाइयों, आपने यंत्र बहुत देखे होंगे, हमने बहुत सारे कृषि यंत्रों की वीडियो बनाई है, लेकिन जो ये मैडम जी के हाथ में है इसको बोलते हैं साइथ, और ये किसानों के लिए वरदान साबित हो सकता है। ये इतना बढ़िया जुगाड़ है, आज तक आपने नहीं देखा होगा। ये कैसे काम करता है, ये क्या चीज़ है और किसानों का कैसे फायदा करेगा, इस वीडियो में हम आपको पूरी जानकारी देंगे। तो चलिए दोस्तों, इस कमाल की वीडियो को शुरू करते हैं। और जो किसान भाई चैनल पर पहली बार आए हैं उनसे एक ही रिक्वेस्ट है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले, नहीं तो आप बहुत ही बढ़िया बढ़िया जानकारी मिस कर देंगे। मैडम बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में।
जी जी
सबसे पहले आप थोड़ा अपने बारे में बताइए।
आ, जी मेरा नाम स्वप्निल कुशवाहा है और मैं एग्रीकल्चर में इसलिए जुड़ी क्योंकि मैंने देखा किसानों के लिए कि मतलब उनकी मेहनत तो बहुत लगती है लेकिन उनको फ़ायदा कम होता है।
जी हम्म हम्म जी
तो मेरा मतलब धीरे धीरे से ऐसा हुआ कि मुझे ये लगा कि किसानों के लिए कुछ करना चाहिए।
जी जी
तो जैसे मैंने इस मशीन को देखा तो ये किसानों के लिए बहुत यूज़फुल है, उनका समय बचाएगी, मेहनत, बैठ के काटना है तो उसको खड़े में कन्वर्ट करेंगे तो घुटने में दर्द, ये ऐसी समस्याएं नहीं होंगी उनको।
हम्म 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 जी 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 हाँ, इसको, इस मशीन का नाम क्या है, इसको क्या बोलते हैं, पहले हमारे किसान भाइयों को इसके बारे में ये बताइए।
जी जी इसका नाम है विकल्प साइट।
विकल्प साहित।
ये किसानों के लिए एक विकल्प है।
अच्छा, सबसे पहले ये बताइए इससे कौन कौन सी हम फसल काट सकते हैं?
जी ये देखिए, ये जो है ये इससे हरा चारा, ठीक, मूंग, उड़द, जितनी भी छोटी फसलें हैं सारी आपकी इससे कट जाएंगी।
जी जी हम्म कट जाएगी।
जी
किसान भाइयों वीडियो पूरी देखते रहिए। जैसे कि आप देख रहे हैं, हम आपको ये बरसीम है, अभी गेहूं का सीजन तो नहीं है, जो अपने पास है वही काट के दिखाएंगे।
जी जी जी
ठीक है जी। जी जी मैडम, बात करें इसके वजन की, तो इसमें कितना वजन है?
देखिए, इसका वेट टोटल ढाई के जी से वन, आ, कम होता है।
ढाई किलो है। देखो, हाँ काफी हल्का है। अच्छा अच्छा अच्छा
हाँ, और इसको जब चलाते हैं तो हमारे पास इसका वेट कुछ भी नहीं रह जाता है।
हम्म जी जी बेटा वो लाना उठा के वो पीछे।
जब इसको चलाते हैं, जब इसको हम जैसे कि अगर बात करें तो ये अगर हम ज़मीन पे, ये क्या है कि आप ज़मीन पे जब इसको छोड़ देते हैं तो इसका वेट हो जाता है जीरो।
हाँ जी जी बताइए। हम्म हाँ हाँ
बस हमें राउंड करना होता है, बस इसको घुमाना होता है।
अच्छा अच्छा, इसे इसको पकड़ लो। अच्छा मैडम, जैसा कि हम आपका ये प्रोडक्ट देख रहे हैं, इस पे लिखा हुआ है विकल्प साहित एक आदमी एक दिन एक एकड़, तो इसका मतलब ये है क्या एक आदमी एक दिन में एक एकड़ से फसल की कटाई कर लेगा?
विकल्प है जी, एक एकड़। जी जी बिल्कुल कर सकता है। और ये बाकायदा हमारे यहाँ चलाया गया है, एक आदमी ने एक दिन एक एकड़ काटा हुआ है।
जी अच्छा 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 हाँ, और इसका एक और फायदा है, अगर एक एकड़ आप इससे काटते हैं तो एक एकड़ काटने में अगर आप किसी मशीनरी का यूज करते हैं आपका कम से कम एक लाख रुपए खर्च होता है, और एक घंटे में कम से कम भी एक एकड़ की कटाई के लिए दो तीन लीटर आपका पेट्रोल लगता है, तो तीन सौ रुपये तो आपको वो बच गए।
जी
ठीक है जी। और इसमें कुछ मेरे हिसाब से कोई ज्यादा खर्चा नहीं है।
कुछ भी नहीं है इसमें, कोई भी, बस आपको वन टाइम इन्वेस्टमेंट है।
जी जी
एक बार पैसा खर्च किया, आपको दस साल तो बोलना ही नहीं है।
हाँ अच्छा मैडम, हमें अब ये भी बताओ, क्योंकि किसान भाई के और भी बहुत सारा कमेंट आएंगे कमेंट आएंगे, ये इसका प्राइस क्या रखा है आपने?
ये सर कंप्लीट किट ये जो आपने देखी है, इसकी हरा चारा काटने की, मूंग, उड़द, सोयाबीन, जितनी फसलें सारी कट जाएंगी।
हाँ हाँ जी
ये आपकी किट इंक्लूडिंग कोरियर आपकी पाँच हज़ार तीन सौ की है, प्लस सर्विस भी हम लोग प्रोवाइड करते हैं।
जी जी हाँ हाँ अच्छा, अब बात करते हैं, आपने तो ये चला लिया, इसको महिलाएं किसान भाई चलाएंगे या कुछ अलग से इसकी ट्रेनिंग की जरूरत पड़ती है?
हाँ जी सर, वैसा तो कुछ नहीं है, बस ये थोड़ा सा छोटी मोटी सी टेक्निक्स होती हैं, तो वो हम लोग मोबाइल के माध्यम से भी बता सकते देते हैं, तो कुछ कर लेते हैं किसान बहुत आसानी से।
हम्म हम्म जी जी थोड़ा अभी आप वीडियो के माध्यम से बता दो ये कैसे चलता है, इसका क्या क्या सावधानियां रखनी पड़ती है चलाने के लिए, क्योंकि ये बहुत शार्प है थोड़ा इस।
इसको जी जी इसके साथ में आपको रेड कलर का इसके ऊपर गार्ड दिया जाता है, तो उसको हमेशा लगा के रखना है, ठीक है।
जी जी जी।
चलाना बहुत आसान है, खड़े खड़े बस राउंड करके घुमाना होता है बस।
अच्छा अच्छा अच्छा
इसको क्या है कि आप क्या है कि घुमाना, उछालना कूदना नहीं है, ज़मीन पे छोड़ना है, बराबर से चलाना है, बराबर से वापस लाना है, बस, और कुछ नहीं है।
अच्छा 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 अच्छा
बस छोटा सा टेक्निक है। आप उठा के चलाओगे तो आपका सही नहीं कटेगा।
अच्छा। अब जैसे कि आपने वीडियो में पहले बताया, सौ दरातियों का ये काम करता है, कैसे, उसके बारे में थोड़ा बात करते हैं।
देखिए अभी क्या है कि आप बैठ के काटोगे तो आप कितना बैठ के, अगर यहाँ से कहा जाए उस कोने तक बैठ के जाइए, नहीं नहीं, आप बैठ के अगर जाएंगे तो आपको फिर भी हम कहते हैं पाँच मिनट लग जाएगा।
जी। घुटने में दर्द हो जाएगा। जी जी जी
खड़े होके आपको कितना समय लगेगा?
हाँ, एक मिनट में चले जाएंगे।
तो वही है, सीधा फार्मूला यही है कि बैठ के चलने में और खड़े होके, और हाथ से आप इतना रखते हैं और इसकी ब्लेड आप देख सकते हैं तो वो पूरा एरिया रखती है।
अच्छा अच्छा हम्म हम्म हम्म। अच्छा, बात करें धातु की, ये कौन सा धातु है? हमने तो ये पहले नहीं देखा, ये मंगाते कहाँ से आप लोग?
ये सर कनाडा से आता है। हाँ जी, वो भी इंडिया के ही व्यक्ति बनाते हैं, ऐसा नहीं कि हम बाहर से लेते हैं, वो इंडिया के व्यक्ति ही बनाते हैं।
कनाडा से आता है। अच्छा अच्छा जी जी। अच्छा अच्छा, पर आता है कनाडा से।
हाँ, और इसमें क्या होता है कि बहुत सारे मेटल को मिक्स किया जाता है, काफ़ी मोटा होता है।
अच्छा जी जी।
ये इतना पतला दिख रहा है लेकिन इसको बनाने में बहुत मेहनत लगती है।
बहुत मेहनत लगती है।
इसकी पिटाई होती है, हाथ से पहले पिटाई होती है, टेम्परिंग होती है, फिर ऑयलिंग होती है, पूरा बहुत बड़ा प्रोसेस है इसका।
जी। हम्म हम्म। अच्छा अच्छा
तो तब ये आपकी तैयार होती ब्लेड।
जी।
ये आपको नॉर्मल कहीं पे भी ब्लेड नहीं मिलेगी।
अच्छा अच्छा
अगर इंडिया की बात करें तो इंडिया में सिर्फ हमारी ही कंपनी है जो विकल्प साइट सेल कर रही है।
अच्छा अच्छा
और बहुत से लोग हैं पैंतीस सौ ऐसे करके देते हैं, लोग मंगा लेते हैं तो वो फंस जाते हैं।
हम्म हम्म।
तो उनके लिए स्पेशली है कि आप अगर विकल्प साइट मंगाते हैं तो स्पेशली विकल्प देख के मंगाएं।
अच्छा अच्छा हम्म। अच्छा, मार्केट में ये नकली भी आ रहे हैं?
जी जी बिल्कुल, हाँ हाँ,
अच्छा, वो सस्ते सस्ते दे देते होंगे, फिर किसान भाई बोलते होंगे तो चल नहीं रहा, तो इसके मतलब ये प्रोडक्ट खराब है।
चल नहीं रहा है। जी जी जी, ऐसा नहीं है।
जी।
आप हमारी वेबसाइट है विकल्प डॉट टेक, उससे ऑर्डर कर सकते हैं और बाकायदा मेरा नंबर है तो आप उससे कॉल करके।
हम्म। हाँ जी। अच्छा मैडम, एक बात और बताओ, अगर किसी किसान भाई, क्योंकि सब पढ़े लिखे नहीं होते, अगर किसी किसान भाई को समस्या आती है, आप ट्रेनिंग के बारे में बता रहे थे कि आप उनके घर जाते हैं उनको बताने के लिए।
जी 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 बिल्कुल, अगर बहुत इनिशियल होता है वो कर ही नहीं पाते हैं तो हम लोग उनको ट्रेनर भी प्रोवाइड करवाते
हम्म बताओ किसान भाई, और क्या चाहिए? पाँच हजार रुपये में आपको ये इतना अच्छा साहित्य मिल रहा है। अगर आपके अगर आपको ये चलाना नहीं आ रहा है तो आपके घर आकर मैडम आपको खुद सिखाएंगी, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। अच्छा, बात कर लेते इसकी गारंटी वारंटी की।
हैं। मैडम वाला ना हाँ, मतलब ट्रेनर ट्रेनर ट्रेनर।
कोई नहीं, मैं कट कर दूंगा। अच्छा मतलब हाँ हाँ अच्छा ठीक है। किसान भाइयों, अगर आपसे नहीं चालू हो रहा है तो आपके घर विकल्प वाले ट्रेनर को भेजेंगे, आपको ट्रेनिंग प्रोवाइड करी जाएगी। अब बात करते हैं इसकी गारंटी वारंटी की, वो क्या है मैडम?
सर देखिए, पहली बात तो इसमें कुछ टूटने वाला होता ही नहीं है, आप देख सकते हैं इसमें कुछ टूटने वाला नहीं।
अच्छा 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 हम्म फिर भी बाई चांस जैसे कि हाँ हाँ
बाई चांस जैसे ब्लेड की बात करें, अगर आपकी क्रैक हो जाती है बीच से,
हम्म वो क्रैक कैसे होती है मैं बताता हूँ। जैसे हम फसल की कटाई कर रहे हैं, पत्थर पत्थर आ गया तो लग भी जाता है।
हाँ नहीं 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 वो चीज़ नहीं, उसका सारा आपको कोई दिक्कत नहीं होगी।
अच्छा हाँ हाँ अच्छा, वेल्ड नहीं होता क्या इस पे?
जैसे बीच से आपकी टूट जाए, हम आपकी तुरंत वापस करेंगे, कुछ भी नहीं होगा इसमें, कुछ भी नहीं।
वेल्ड? अच्छा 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 अच्छा, वो रिप्लेस करना पड़ेगा।
आप ये सोचो, हाँ जैसे बिल्डिंग इसमें कुछ भी नहीं होगी।
जी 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 हम्म हम्म
और इसको कभी भी गर्म पीटना नहीं होता, इसकी पिटाई भी ठंडी होती है।
अच्छा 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 ठीक है, चलिए बहुत बढ़िया जी।
हाँ
करते हैं इसको किसान भाई घर बैठे कैसे मंगा सकते हैं? तिरपन सौ रुपये। आप भी जानते हैं आजकल मार्केट में बहुत सारे फ्रॉड चल रहे हैं, तो पहले तो पैसे कोई नहीं देता, तो इसके बारे में किसानों के लिए आपने क्या सुविधा रखी है, इसके बारे में थोड़ा बात करते हैं।
जी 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 देखिए, हम इसीलिए कभी पूरा पेमेंट आपसे नहीं कहते हैं कि आप पूरा पेमेंट दीजिए।
जी जी
एक हज़ार बुकिंग अमाउंट इसलिए जमा करवाते हैं ताकि आप बाद में पता चले सामान पहुंची तो आपने कहा नहीं मुझे नहीं चाहिए, तो उसमें हमारा नुकसान हो जाता है क्योंकि कोरियर वाला जाता है।
हम्म जी जी हाँ हाँ
इसलिए बुकिंग अमाउंट सिर्फ एक हज़ार रुपये लेते हैं और बाकी आपका कोई भी नहीं है।
हाँ
आपके घर जब पहुंच जाएगी तभी आपको देना है।
हम्म
ऑनलाइन आप मंगा सकते हैं, कोरियर का अलग से कोई खर्च नहीं है।
हम्म
पाँच हज़ार तीन सौ में आपके घर पहुंच जाएगी।
हम्म जी मैडम, आपने बहुत बढ़िया जानकारी दी, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
जी जी।
तो किसान भाइयों, ये वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। फिलहाल की वीडियो में इतना ही। देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत जल्द मिलता हूं ऐसी किसानों से संबंधित नई नई मशीनों की जानकारी के साथ। तब तक के लिए आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद, शुक्रिया, thank you video देखने के लिए।